नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel Lakharajo English Academy में। दोस्तों, जैसा कि आप हमारे सेशन देख पा रहे हैं, हम लोग ग्रामर सेक्शन को you know continue करा है। दोस्तों, आज के जो वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे Article, जैसा कि आप लास्ट वीडियोज यानी कि पार्ट वन I hope आप देखे होंगे। यदि आप नहीं देखे हैं तो don't worry about that, मैं उसका जो है लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं शेयर कर दूंगा, आप वहां से अवश्य लास्ट वीडियोज यानी Article से बेसिस रिलेटेड पार्ट वन अवश्य देखिएगा, क्योंकि उस सेशन में मैंने basic rules A N D का मैंने बताया था, किस तरह से ए और एन के उच्चारण करेंगे, कब द को दी और द किस तरह से पढ़ेंगे, सभी चीजें मैंने उसमें आपको दोस्तों शेयर किया था। दोस्तों, मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, कुछ बातें जो आपसे मैं कह दूं। सबसे खास बात कि आप यदि टाइम्स ऑफ इंडिया या फिर the Hindu newspaper English word से आप you know जुड़ना चाहते हैं या इंग्लिश वर्ड सीखना चाहते हैं तो आप Lakharajo English Academy जो Telegram channel है, it is very free of cost for you, आप उसे अवश्य ज्वाइन कीजिए। मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा मित्रों। और सबसे खास बात की as we know that friends, India the fights against a very brutal corona virus, so please you need to wear the mask and use sanitizer everything if you capable to you know care about everything. आप अवश्य सभी चीज का ध्यान रखें। अब बात करते हैं दोस्तों पार्ट टू पे। देखिए दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे Article पे, Position of Article, ठीक है, यानी Article की किस प्रकार की क्या स्थिति रहेगी, कब इनका प्रयोग करेंगे एज अ सेंटेंस में, इस चीज का आप अवश्य ख्याल रखिएगा। तो रूल वन है, रूल वन पे ध्यान दीजिएगा, कहता है ए एन और द के बाद नाउन का जो है दोस्तों प्रयोग करना चाहिए, या फिर आप यूं कह लीजिए कि नाउन के ठीक पहले हम लोग ए और एन और द का प्रयोग करते हैं। इस बात की पुष्टि कैसे होगी, तो एक ये तीन एग्जाम्पल देखें आप, आप मैंने आपके लिख के रखा है, जैसे I have a book, ठीक है, मेरे पास क्या है दोस्तों, एक किताब है। तो पहली बात तो यहाँ पे एक क्या है आपका, एक Article है, और बुक यहाँ पे क्या है दोस्तों, देखिए बुक जो है एज अ नाउन प्रयोग किया गया है। तो मैंने आपको बोला था कि नाउन के ठीक पहले ए एन the का प्रयोग करेंगे, यानी Article का प्रयोग हम नाउन के ठीक बिफोर में करते हैं, यानी ठीक पहले करते हैं। सेकंड एग्जांपल है he has an umbrella, यानी उसके पास एक क्या है, छतरी है। तो देखिए अम्ब्रेला यहाँ पे दोस्तों क्या है, तो ये नाउन है, और मैंने यहाँ पे दोस्तों देखिए एन का प्रयोग किया गया है। देखिए सबसे खास बात कि ए और एन का कब हम उच्चारण करेंगे, ये हमारे नाउन वर्ड्स पर डिपेंड करता है, क्योंकि जब हम इनका उच्चारण जब करते हैं, सभी वर्ड को तोड़ने का प्रयास करते हैं, तो जब स्वर व्यंजन के साथ इसके साथ अभिक्रिया होता है, यानी कि जब स्वर ध्वनि का उत्पन्न होता है, यानी भवेल ध्वनि का उत्पन्न होता है, तो उसके साथ एक के बताने के लिए एन का प्रयोग करते हैं। और यदि जब व्यंजन ध्वनि प्रकट करता है, यानी कॉन्सोनेंट साउंड प्रेजेंट करता है, तो उसके लिए हम लोग ए का प्रयोग करते हैं। ठीक है, जैसे बुक है तो बुक क, देखिए तो ब हमारा जो है क्या है, एक आपका व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट साउंड है, तो इसके लिए ए का प्रयोग किया गया है। और यहाँ पे देखिए अम्ब्रेला, आप अम्ब्रेला को यदि आप हिंदी में लिखने का प्रयास करें मेरे भाइयों, तो अम्ब्रेला, तो अ क्या है दोस्तों, अ। तो अ क्या है, एक हमारा स्वर साउंड है, यानी आप यूं कह लीजिए स्वर ध्वनि है, उसके अनुसार यहाँ पे एन का मैंने प्रयोग रखा है। और देखिए दोस्तों, ये ये बातें मैंने लास्ट वीडियोस में भी शेयर किया था, आप अवश्य वहां से देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप विजिट अवश्य कीजिएगा। देखिए third example, the cow has a tail, यानी गाय के पास क्या एक पूंछ होता है। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों जो टेल क्या है, यहाँ पे नाउन है, इसके पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यह भी, यहाँ पर भी देखिए काउ क्या आपका नाउन है और इसके ठीक पहले क्या है, द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो ये भी मैंने बात आपको बताया था कि ए और एन होते हैं दोस्तों, ये इंडिफिनिट Article होते हैं और द जो होता है डिफिनिट Article होता है, यानी ये निश्चित बताया। The cow has a tail, यानी इट इज ट्रू दैट, माने गाय के पास क्या होता है, एक अपना पूंछ होता है, ठीक है। तो देखिए काउ के मैंने पहले रखा है, तो बात ये थी, रूल ये था, शर्त ये था कि नाउन के पहले ए और एन का प्रयोग करेंगे। सेकेंड एग्जाम्पल है, यहाँ पे रूल टू हम फॉरवर्ड करेंगे, पढ़ेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। रूल टू कहता है दोस्तों, यदि ए और एन और द हो और यदि उसके बाद एडजेक्टिव और उसके बाद नाउन का प्रयोग करेंगे, यानी इस बात की पुष्टि देखिए, यदि कोई आपका मैंने बताया कि नाउन के पहले ए और एन का प्रयोग करेंगे, ठीक है, नाउन के पहले ए एन का प्रयोग और द का प्रयोग करेंगे, लेकिन यदि एडजेक्टिव का प्रयोग कर दे तो क्या होता है, वहां पे ए एन द यानी कि Article एडजेक्टिव के ठीक पहले लगता है, उसके बाद एडजेक्टिव, उसके बाद नाउन होता है। यानी यहाँ पे शर्त क्या होता है, थोड़ा सा बदल जाता है, यानी नाउन के बिफोर में आपके एडजेक्टिव होगा, फिर ए और एन द का प्रयोग करेंगे। ये बातें समझने के लिए मैंने नीचे आप देखिए एग्जाम्पल लिख रखा है, आप इसे देखिएगा, आपको आसानी से समझ में आएगा जो मैं जो मैं बातें आपसे रूल में कह रहा हूँ। देखिए she is an intelligent girl, वह क्या है, एक आपकी तेज लड़की है, ठीक है, बुद्धिमान लड़की है। तो देखिए बात दोस्तों, यहाँ पे देखिए गर्ल क्या है, गर्ल यहाँ पे दोस्तों क्या है, गर्ल एक नाउन है, चलिए नाउन हो गया। इसके ठीक पहले इंटेलिजेंट क्या है, इंटेलिजेंट एक आपका एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। अब बात करते हैं दोस्तों एडजेक्टिव क्या होता है। तो दोस्तों एडजेक्टिव यानी कि विशेषण हमेशा क्या करता है दोस्तों, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता को बताता है। तो यहाँ पे लड़की जो है यानी कि संज्ञा है, वो क्या है, इसकी विशेषता क्या है, इंटेलिजेंट है यानी कि तेज है, ठीक है, बुद्धिमान है। तो देखिए Article का रहा पोजीशन, तो देखिए यहाँ पे Article एन का प्रयोग मैंने किन यहाँ पे लिख रखा है, इस चीज को समझिएगा। तो पहले नाउन यदि एडजेक्टिव पर हुआ है तो देखिए किस हिसाब से ये आपका एन ठीक एडजेक्टिव के पीछे चला गया है। और चीजें देखिए आगे समझने का प्रयास कीजिए। Anamika has a long stick, तो अनामिका यहाँ पे देखिए प्रयोग हुआ है, उसके बाद देखिए ए यहाँ पे प्रयोग आपको दिखाई दिया है। स्टिक आपका क्या है, नाउन है, अच्छी बात है। और लॉन्ग क्या है, लॉन्ग यानी लंबा, ये विशेषण है। स्टिक क्या ऐसा है, तो लंबा है, तो इसकी विशेषण क्या है, लंबा। तो ठीक देखिए एडजेक्टिव यहाँ पे एक इसके बिफोर में चला गया है, देखिए एडजेक्टिव के पहले आ गया। फिर इस बात की पूछी देखिए Anjali is the best student, तो देखिए यहाँ पे त का मैंने प्रयोग रखा है और स्टूडेंट यहाँ पे क्या है दोस्तों, नाउन है और बेस्ट यहाँ पे क्या है, एडजेक्टिव है। ठीक है दोस्तों, I hope आप इस चीज को समझ रहे होंगे। रूल थ्री फॉरवर्ड करते हैं। रूल थ्री कहता है दोस्तों, देखिए रूल थ्री ए और एन द के बाद एडवर्ब, फिर उसके बाद एडजेक्टिव और उसके बाद नाउन। इस बात की पुष्टि कैसे होगा, देखिए यदि आप, मैंने बताया कि नाउन का प्रयोग होगा, भाई यहाँ पे नाउन का तो प्रयोग होता ही, नाउन का पहले होता है, लेकिन एडजेक्टिव आया तो मैंने बोला चलो भाई एडजेक्टिव के पहले भी हम लोग कर लेंगे। लेकिन यदि एडवर्ब आ जाए तो फिर क्या होता है, Article आपको मैं बता दूं नाउन का पोजीशन छोड़ के किसको, एडजेक्टिव को देता है, और एडजेक्टिव का पोजीशन छोड़ के यदि एडवर्ब आए तो एडवर्ब का भी रिस्पेक्ट करता है कि चलो भाई ए और एन जो द होता है हम इसके पहले आ जाते हैं। इस बात की पुष्टि इन दोनों आप एग्जाम्पल के माध्यम से कर सकते हैं। I hope आप मेरे बातों को समझ पा रहे होंगे। देखिए she is a very intelligent girl, तो रिपीट करते हैं, वह क्या है, बहुत ही तेज लड़की है। तो देखिए girl is a noun, intelligent is adjective, very is a adverb and यहाँ पे ए is Article. तो देखिए यहाँ नाउन के ठीक पहले आपका दोस्तों एडजेक्टिव, उसके ठीक पहले आ जाता है वर्ब, और इसकी पोजीशन बदल जाती है, Article की पोजीशन बदल जाती है, वो चला जाता है वर्ब के ठीक पहले। तो शर्तें लागू, बातें समझ में आ रही होगी, I hope आप समझ रहे हैं। एग्जाम्पल है इसे और देखिए, Virat is a very best player, यानी विराट बहुत अच्छा खिलाड़ी है, एज we know that. तो देखिए प्लेयर है यहाँ पे नाउन दोस्तों, बेस्ट यहाँ पे भाई एडजेक्टिव आ गया, वेरी यहाँ पे एडवर्ब आ गया और द का यहाँ पे हम लोग यूज कर लिए। चलिए दोस्तों एक नोट मैंने लिख रखा है, इस नोट का आप समझिएगा। नोट कहता है, नोट कह रहा है कि the very का अर्थ कभी यूज हम लोग करते हैं वही के अर्थ में, ठीक है। The very का अर्थ हम लोग वही के अर्थ में होता है और इसका प्रयोग नाउन पर जोर डालने के लिए किया जाता है, यानी इम्फैक्ट करने के लिए, संज्ञा पे जोर डालने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। जैसे एग्जाम्पल है this is the very girl, यानी कि यह वही लड़की है। सपोज आप किसी से बातें कर रहे होंगे, यदि आप किसी को इंडिकेट करना चाहते हैं तो इस चीज वहां पे बता सकते हैं, या this is the very girl, यानी यह वही लड़की है जो मैं आपके सामने रखने वाला था या उसके बारे में बताने वाला था। दोस्तों सेशन अच्छा लगे तो please like share and subscribe, जैसा कि सभी लोग कहते हैं, मैं भी बोल दिया। <laughs> चलिए आगे है रूल फोर। देखिए कभी भी सच का प्रयोग और उसके या तो किसी सेंटेंस में सच हो या वाट हो या मेनी हो या रादर हो या हाफ हो और प्लस मैंने लिखा, यानी इसके बाद ये ए और एन और नाउन का हम लोग प्रयोग करेंगे। यानी सुन लीजिए सर, देखिए कभी भी सच और वाट और मेनी और रादर और हाफ एक सेंटेंस में आना चाहे तो आप Article का प्रयोग इनके ठीक बाद ही कीजिएगा और नाउन के पहले कीजिएगा। नाउन के पहले तो हम यहां पे सीखे ही, लेकिन सच वॉट यहां पे देखिए मेनी और रैदर और हाफ के बाद भी आपको Article का प्रयोग करना है। एग्जाम्पल के बाद यहां देखिए सच ए गर्ल, ठीक है, सच में वैसे दोस्तों होता है ऐसा, और रैदर का अर्थ होता है बल्कि। ये सभी चीजें छोटे हैं, एडजेक्टिव के रूप की तरह काम करते हैं, आप समझिएगा थोड़ा सा।
तो देखिए सच अ गर्ल, यह वही लड़की है, ना कि आप अ सच गर्ल लिखिएगा, एरर हो जाएगा। What a फूल, देखिए वाट के बाद ए का प्रयोग हुआ, यहाँ पे मैंने लगा, लिख रखा है। What फूल डायरेक्ट नहीं होगा, रैदर एन आइडिया, ना कि अ रैदर आइडिया। ठीक है, I hope बातों को आप समझ रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं नोट अगेन नेक्स्ट में कहता है कि मेनी के बाद प्लुरल नाउन का हम लोग प्रयोग होने पर दोस्तों ए और एन का प्रयोग प्लुरल नाउन के पहले नहीं किया जाता है। रिपीट करते हैं, मेनी के बाद प्लुरल नाउन का प्रयोग, मेनी के बाद प्लुरल नाउन का प्रयोग होने पर ए और एन का प्रयोग प्लुरल नाउन के पहले नहीं किया जाता है। ठीक है, दूसरी यहाँ पे देखिए नोट है कि जो रैदर होता है इसका प्रयोग वस्तुतः, हिंदी क्या होता है इसका, वस्तुतः के अर्थ में होता है। ठीक है दोस्तों, अब बातें समझिए इस, इस चीजों को। अब देखिए रूल फॉरवर्ड करते हैं फाइव में। देखिए रूल फाइव कहता है कि यदि सच हो, वाट हो और मेनी हो या क्विट हो या राइडर हो या जो भी हो, इन सभी चीजों में से कोई भी यदि सेंटेंस में हो तो दोस्तों इसके बाद ही आप Article का प्रयोग कीजिएगा। मैं इस सेशन में बात कर रहा हूं Position of Article का, तो आई, मुझे लगा कि ये चीजें आपको जाननी चाहिए तो मैंने इसे एडवांस में लिख रखा। जैसे देखिए सच अ ब्यूटीफुल गर्ल, ये सही है सेंटेंस, गर्ल यहाँ पे नाउन हो गया, ब्यूटीफुल यहाँ एडजेक्टिव हो गया, देखिए एडजेक्टिव मैंने बोला, और इसके ठीक पहले आपका देखिए Article लगा है और स्टार्टिंग क्या हुआ है, सच से स्टार्ट हुआ, तो सच के बाद शर्तें लागू, ए यहाँ पे Article हुआ, उसके बाद एडजेक्टिव, उसके बाद आपका नाउन। फिर है सच अ ब्यूटीफुल अ गर्ल, ये गलत हो जाएगा। What a big फूल, ये सही है, ये sentence many a good book, ये भी आपका सेंटेंस सही है। नेक्स्ट है दोस्तों, इसे समझने का प्रयास कीजिएगा मेरे भाइयों। लेकिन यहां पर दिया है नोट, यानी लेकिन यदि ए प्लस रैदर और प्लस एडजेक्टिव और उसके बाद नाउन का प्रयोग हो तो भाई कैसे बातें होगी। तो देखिए ए रैदर और इंटरेस्टिंग बुक, ये सभी चीज देखिएगा, ए लगा है, रैदर हुआ है, एडजेक्टिव इंटरेस्टिंग है और बुक क्या आपका नाउन है। यानी कभी-कभी आपको इस तरह के भी सेंटेंस मिलेंगे तो आपको दोस्तों ग्रामर सेक्शन में इसे समझना और पढ़ना भी होगा। तो चलिए दोस्तों, ये सेशन आपको कैसे अच्छा लगा आप प्लीज कमेंट करना भूलें। यदि आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट अवश्य कीजिए, या फिर आपका क्या डिमांड है ग्रामर में, किस चैप्टर को आप पढ़ना चाहते हो वो भी कमेंट करके बताएं, मैं अवश्य फॉलो करूंगा। सभी चीजें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक शेयर कर दे रहा हूं, आप सभी चैनल्स और मेरे लास्ट वीडियोस अवश्य दिखेगा। तो चलिए दोस्तों, आपका बने रहने के लिए हमारे वीडियो पे और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video दोस्तों, and I request you please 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 visit my description box. धन्यवाद, थैंक यू।